Stroke क्यों होता है? इसके कई सारे फैक्टर्स होते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें कि इस्चीमिया वाला स्ट्रोक किस वजह से होता है, तो एक तो बढ़ती उम्र की वजह से स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा, स्मोकिंग ज़्यादा करने वालों को, अल्कोहल ज़्यादा कर लेने वालों को स्ट्रोक के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तीसरा, आप अगर एट्रियल फिब्रिलेशन का कोई भी पेशेंट देखेंगे तो उसके अंदर थ्रोम्बस बनने का चांसेस ज़्यादा होता है, तो उसको स्ट्रोक ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा डीप वेन थ्रोम्बोसिस का कोई पेशेंट है तो उसमें भी स्ट्रोक या एम्बोलस की वजह से होने वाले स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं। हेमोरेजिक स्ट्रोक की अगर हम बात करें, अगर कोई हाइपरटेंशन का पेशेंट है तो उसमें हेमोरेजिक स्ट्रोक होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसी तरीके से हेमोरेजिक स्ट्रोक का सबसे कॉमन कॉज हाइपरटेंशन होने के बाद अगर पेशेंट ओबीज है, स्मोकिंग ज़्यादा करता है या फिर बहुत ज़्यादा उसकी डाइट ऑयली है, तो फाइनली वो सब हाइपरटेंशन बढ़ाएंगे और हाइपरटेंशन अगर बढ़ेगा तो बीपी बढ़ेगा, तो अगर ज़्यादा बीपी बढ़ेगा तो कहते नहीं कि बीपी अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो आपके दिमाग की नस फट सकती है, जिसको हम ब्रेन हेमरेज बोलते हैं। दोस्तों, यही हेमोरेजिक स्ट्रोक होता है। दोस्तों, स्ट्रोक के सिम्टम्स याद करने के लिए बहुत ही कॉमन निमोनिक होता है जिसको हम बोलते हैं FAST, F A S T. F for facial asymmetry, यानी चेहरे में सिमेट्रिकल चेहरा नहीं होगा, एक तरफ को चेहरा ड्रूप डाउन हो जाएगा, एक तरफ को चेहरा लटका हुआ मिलेगा। दूसरा A for arm elevation, patient से अगर हम कहते हैं कि अपना हाथ उठाइए, दोनों हाथ उठाइए, तो एक हाथ जिधर की पावर है उधर का हाथ तो पूरा उठ जाएगा, लेकिन दूसरी तरफ जिधर का हाथ का पावर नहीं होगा, कम होगा, पैरालिसिस होगा, उधर का हाथ पूरा नहीं उठेगा, एक तरफ का हाथ पूरा उठा होएगा। ये आर्म एलिवेशन करा के देखते हैं। एस फॉर स्पीच, स्पीच का मतलब पेशेंट से अब बोलेगा, जब पेशेंट बोलेगा तो उसकी स्पीच जो होगी बिल्कुल क्लियर नहीं होगी। उसके घर वाले बताएंगे कि अब पता नहीं कैसे बोल रहे हैं, स्पीच समझ में नहीं आ रही है, आवाज़ जो होगी वो स्लरिंग ऑफ स्पीच होगी। फॉर एग्जाम्पल नॉर्मल कंडीशन में पेशेंट बफेलो बोलेगा तो जब स्ट्रोक का पेशेंट होगा वो बफेलो बोलेगा। फिर टी फॉर टाइम, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, क्योंकि हम जानते हैं कि न्यूरॉन्स एक बार अगर डिजनरेट हो गई तो रीजनरेट होने में बहुत टाइम लगता है, रीजनरेट नहीं करती हैं। तो दोस्तों, हमें अगर इस्चीमिया वाला स्ट्रोक है तो हमको टाइमली उसको थ्रोम्बोलिसिस करनी ही करनी है। थ्रोम्बोलिसिस अगर हम नहीं करेंगे तो जितना पार्ट जहां पे ब्लड सप्लाई नहीं है वो सेल्स परमानेंट डेड हो जाएंगी और पैरालिसिस परमानेंटली हो जाएगी। तो ये चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, F A S T facial asymmetry, A for arm elevation, S for speech and T for timely run to hospital. दोस्तों, अब बात करेंगे मैनेजमेंट ऑफ स्ट्रोक के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले तो इमरजेंसी में आपके पास पेशेंट आता है, आपको डायग्नोसिस बनानी है कि ये स्ट्रोक है कि नहीं है, है तो कौन सा है, इस्चीमिक है कि हेमोरेजिक है। ये दोस्तों आप क्लिनिकल सिम्टम्स के आधार पर और सीटी स्कैन एमआरआई के आधार पर आप बता सकते हो कि इस्चीमिक स्ट्रोक है कि यह हेमोरेजिक स्ट्रोक है। इसके बाद आने वाले पेशेंट को जो सिम्टम्स जो जो पेशेंट को आते हैं उसके अकॉर्डिंगली आप पेशेंट को सबसे पहले मैनेज करोगे सिम्टोमेटिकली और फिर उसके बाद डेफिनेटिव ट्रीटमेंट। सिम्टम्स दोस्तों कभी-कभी इस्चीमिया की वजह से या ज़्यादा बीपी बढ़ने की वजह से, हेमरेज होने की वजह से पेशेंट को सीजर आ सकते हैं। पेशेंट अल्टर्ड सेंसोरियम के फॉर्म में प्रेजेंट करता है आपके पास में, हाँ, हेमीपैरेसिस के साथ में प्रेजेंट करता है। तो दोस्तों ऐसे केसेस में हमें सिम्टोमेटिकली पेशेंट को ट्रीट करना, अगर सीजर है तो साथ में हम उसमें एंटी सीजर मेडिकेशन, जिसमें सबसे कॉमनली हम लोग धड़ल्ले से यूज़ करते हैं, That is एप्सोलिन, ये जिसको फेनिटोइन बोलते हैं। फेनिटोइन नॉर्मल सलाइन में डाल के हम उसको चलाते हैं। सबसे पहले loading dose at the rate twenty M G per K G के अकॉर्डिंग चलते हैं, फिर उसके बाद maintenance dose ten M G per K G के अकॉर्डिंगली उसको चलाते हैं। दोस्तों इसके बाद में सेरिब्रल एडमा साथ में पेशेंट को डेवलप होता है। सेरिब्रल एडमा कम करने के लिए स्टेरॉइड्स दे सकते हैं, जिसमें डेक्सोना, डेक्सामिथासोन बहुत कॉमनली हम यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा साथ में ऑस्मोटिक डाययूरेटिक मैनिटॉल बहुत कॉमनली यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद न्यूरोसिटैम और सेटिकोलिन दोस्तों आजकल बहुत धड़ल्ले से यूज़ करते हैं Stroke के पेशेंट्स में। लेकिन दोस्तों इसकी एफिकेसी कितना है ये बहुत ज़्यादा प्रूवन है नहीं कि इसका इफेक्ट होता है, कितना होता है, क्या नहीं होता है। ये एक्चुअली होता क्या है कि जो आपका न्यूरोसिटैम होता है ये ब्रेन का ऑक्सीजन फ्लो थोड़ा इंक्रीज करता है, जिसकी वजह से सेल्स जो होती हैं वो रिजनरेट रिजनरेट करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो न्यूरोसिटैम अगर चलाना भी है तो काफ़ी लॉन्ग टर्म तक चलाना पड़ता है दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों डेफिनेटिव ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो इस्चेमिक Stroke में हमको क्लॉट को गलाना है। गलाने के लिए साथ में दोस्तों एंटीप्लेटलेट्स मेडिकेशंस चलाते हैं और साथ में टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर्स के इंजेक्शंस भी चलाते हैं। इसके बाद दोस्तों हेमोरेजिक Stroke की बात करें तो हेमोरेजिक Stroke का जो सबसे कॉमन रिस्क फैक्टर होता है that is hypertension, high BP. तो सबसे पहले बीपी कंट्रोल करना है। बीपी कंट्रोल करने के लिए हम पेशेंट को एंटी हाइपरटेंसिव मेडिकेशंस देते हैं और इसके साथ में जब ये कंट्रोल होता है फिर सेरेब्रल एडमा कम करते हैं, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक डाल के जो और सेरेब्रल एडमा है उसको कम करेंगे। इसके साथ में जितना डेफिनेटिव ट्रीटमेंट इसका दोस्तों सर्जरी जाएगा, क्योंकि हेमोरेजिक Stroke का मतलब ही है कि ब्रेन के अंदर हीमोरेज हुआ है। हेमोरेज तभी होता है जब आर्टरी फट जाती है। दोस्तों आर्टरी कौन सी फटेगी? जो सबसे कमज़ोर हो, यानी आर्टरी की वॉल पतली हो या आर्टरी पे एन्यूरिज्म बना हुआ हो। एन्यूरिज्म दोस्तों क्या होता है कि आर्टरी जहाँ पे डायलेट हो जाती है एक पार्ट पे, उसको हम एन्यूरिज्म बोलते हैं। तो एन्यूरिज्म वाले एरिया पे जो जहाँ पे रप्चर हुआ है वहाँ पे क्लैम्प्स लगाते हैं, ये न्यूरोसर्जरी का पार्ट होता है। तो हीमोरेजिक Stroke का ट्रीटमेंट न्यूरोसर्जरी में जाएगा और मेडिकेशन वाला ट्रीटमेंट आपका इस्चेमिक Stroke में जाएगा। दोस्तों इसके अलावा अपने आप ही आर्टरी अगर फट जाती है तो स्पॉन्टेनियस रप्चर की वजह से भी Stroke हो सकता है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि इनको बीपी की प्रॉब्लम भी नहीं थी फिर भी ब्रेन हेमरेज हो गया। तो दोस्तों ये वही केसेस होते हैं। दोस्तों कई मिथ होते हैं कि Stroke सिर्फ बड़े लोगों में होता है, जो ओल्ड एज के पर्सन्स होता है। नहीं दोस्तों, ये बिल्कुल गलत बात है। Stroke किसी भी एज पे हो सकता है। दोस्तों एक और मिथ होता है कि टीआईए को हम मिनी Stroke बोलते हैं। दोस्तों एक्चुअली मिनी Stroke नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि टीआईए एक बड़े आने वाले खतरे जो कि Stroke है उसके पहले की एक चेतावनी होती है, इसलिए इसको मिनी Stroke बोल के हल्के में नहीं लेने वाला होता है, क्योंकि टीआईए ही आगे चल के Stroke में कन्वर्ट हो सकता है। दोस्तों Stroke में और ज़्यादा कई सारे मिथ्स होते हैं।
दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें।